जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अमूमन ये चीज़ देखी गई है कि जैसे ही कोई व्यक्ति किसी पार्टी से अलग हो जाता है तो वो उस पार्टी से सवाल ज़रूर करता है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि पार्टी में रहते हुए कई लोगों के मन में कई सारे तरह के सवाल और दुविधाएं उत्पन्न होने लगती हैं और यही वो कारण बनता है जब कोई व्यक्ति पार्टी छोड़ देता है। गुजरात में इस साल के आखिर में चुनाव होने हैं। हार्दिक पटेल वहाँ का एक उभरता हुआ चेहरा है और वहाँ के जाने माने नेता भी हैं, युवा हैं, इसीलिए कई सारे कामों में लगे भी रहते हैं। साथ ही साथ हर एक मुद्दे के ऊपर बिल्कुल मुखर होकर बोलते भी हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों में जिस तरह से उन्होंने कांग्रेस से खुद को अलग किया है, उसको देखकर ऐसा लगता है कि उनके साथ पार्टी में वाकई में बहुत कुछ गलत हुआ। उनका कहना है कि राहुल गांधी ने उनको बात करने तक का समय नहीं दिया। वहीं राहुल गांधी लंदन में बैठकर पता नहीं किस बात के ऊपर भाषण चिपकाते रहे और अब खुद ही उस भाषण में घिर गए। लेकिन अब हार्दिक पटेल ने कुछ और बड़े सवाल उठाए, साथ ही साथ राम जन्मभूमि के ऊपर भी बात कही है। हाल ही में कांग्रेस से इस्तीफा देने वाले हार्दिक पटेल अब पार्टी पर हमलावर हो गए हैं। उन्होंने दावा किया है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री और गुजरात कांग्रेस के एक नेता ने राम मंदिर को लेकर अपमानजनक बयान दिया है। पूर्व मंत्री ने कहा कि कुत्ते राम मंदिर की ईंटों पर पेशाब करते हैं। कांग्रेस हमेशा हिंदू धर्म की आस्था को नुकसान पहुंचाने का प्रयास करती है। हार्दिक पटेल ने कहा कि मैं कांग्रेस और उसके नेताओं से पूछना चाहता हूं, आपको भगवान श्री राम से आखिर दुश्मनी क्या है? कांग्रेस को हिंदुओं से इतनी नफरत क्यों है? सदियों बाद अयोध्या में भगवान राम मंदिर भी बन रहा है, इसके बाद भी कांग्रेस के नेता और उनके खिलाफ अनाप शनाप बयान दे रहे हैं। हार्दिक कांग्रेस से काफ़ी दिनों से नाराज चल रहे थे। इसी दौरान उन्होंने कहा था कि हम भगवान राम को मानते हैं, हम हिंदू धर्म से हैं और हमें हिंदू होने पर बहुत गर्व है। हार्दिक पटेल ने अपने पिता के मृत्यु संस्कार पर चार हजार भगवत गीता बांटने की बात कही थी। हार्दिक पटेल ने 18 मई को कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था और दैनिक भास्कर को दिए गए इंटरव्यू में हार्दिक ने कहा था कि मेरा कोई राजनीतिक परिवार नहीं है, जनता ने हार्दिक को हार्दिक पटेल बनाया है। मुझे लगा कि राहुल गांधी हमें समझेंगे, मदद करेंगे, इसलिए राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करी थी। पार्टी ज्वाइन करने के बाद राज्य की लीडरशिप ने हमें परेशान कर दिया, मॉरल डाउन कर दिया और दुखी कर दिया और यही कारण है कि अब हमने कांग्रेस से विदाई ले ली है। देखिए, कांग्रेस से विदाई लेने के पीछे हार्दिक पटेल के काफ़ी सारे कारण बताए जा रहे हैं यूँ तो, लेकिन जो एक मुख्य कारण निकल कर अब आ रहा है वो ये है कि हार्दिक पटेल को पार्टी के रह, पार्टी के अंदर रहते हुए भी धीरे धीरे दरकिनार कर दिया गया था। क्या होता है कि जब कोई पार्टी में पुराने चावल जमकर बैठे होते तो उनसे ये चीज़ हजम नहीं होती, कोई नया व्यक्ति आकर उनकी जगह ले ले। तो ऐसे में पार्टी की लीडरशिप जो कि गुजरात में काम कर रही है, उसने हार्दिक पटेल के साथ यही करना शुरू किया और धीरे धीरे उनको साइडलाइन कर दिया। किसी भी तरह का कोई नैतिक जिम्मेदारी उनको दी नहीं और साथ ही साथ जब जब इन्होंने किसी भी चीज़ की मांग करी, उस मांग को भी एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया गया। क्या होता है, जब थोड़ी सी छोटी छोटी चीज़ें एक साथ होने लगती हैं तो वो धीरे धीरे इतनी बड़ी परेशानी का रूप ले लेती हैं कि कहीं ना कहीं चीज़ें समझ से ठीक परे हो जाती हैं और चीज़ों को समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भी हो जाता है। ऐसे में कई सारे सवाल खड़े होते हैं तो कई सारी चीज़ों को लेकर उत्तर भी देने होते हैं, लेकिन चीज़ें इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होती। अब देखना यह होगा कि इन चीज़ों के बाद हार्दिक पटेल ने जो बातें कही हैं, कांग्रेस की जो लीडरशिप है वो हार्दिक पटेल को क्या चीज़ कहती है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।